Hello everyone, very very good afternoon. जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग पर डे मिलते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम फोरम में, तो 1:45 पीएम पर मेरे साथ जुड़ना मत भूलिए रीजनिंग की क्लास के लिए। और आज हम लोग जैसा कि मंडे है और आज एक हम लोग नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे सीजीएल्स के लिए, जिसका नाम है डायरेक्शंस एंड डिस्टेंस। तो डायरेक्शंस एंड डिस्टेंस के लिए अब अगर हम लोग बात करें तो आपके सामने कुछ पार्ट्स दिया हुआ है और इसी को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि क्या है। तो डायरेक्शंस एंड डिस्टेंस की बात की जाए तो दिशा और दूरी की, तो अभी हम लोग आ, सीधा तो समझते हैं कि डायरेक्शंस में क्वेश्चंस कैसे आते हैं। तो आपने देखा होगा कि डायरेक्शंस में कई तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं। चलिए बहुत बढ़िया। तो अभी हम लोग जैसे कि डायरेक्शंस के बारे में बात की थी तो हम लोगों ने बताया कि डायरेक्शंस और डिस्टेंस के आज हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात होती है कि सर डायरेक्शंस होती कितनी है, तो डायरेक्शंस के बारे में कितनी डायरेक्शंस होती हैं, तो मेनली अगर मैं बात करूं तो डायरेक्शंस टोटल कितनी होती है, एट, जिसमें से चार हमारे पास मेन डायरेक्शंस होती है और चार हमारे पास सब डायरेक्शंस होती है। तो कैसे मेन डायरेक्शंस होती है और कैसे सब डायरेक्शंस होती है, इन सभी के बारे में हम लोग आइए डिटेल से समझते हैं। तो सबसे पहले देखिए दिखा है directions is the in a reasoning problems often involve determine the relative positions and movements of objects or individual based on given instructions. These problems test awareness and logical thinking. यानी कि एक पर्टिकुलर जो व्यक्ति है वो किधर की ओर सोच रहा है, किधर की ओर जा रहा है, इन सभी चीजों को डिस्कशन करने के लिए ये सारी चीजें हमारे पास मिलती हैं। तो चलिए आगे अगर हम बात करते हैं तो direction, the four primary directions यानी कि मुख्य दिशाएं यानी कि मेन डायरेक्शंस हमारे पास कितनी होती हैं, चार, north south east and west. तो आप देख रहे हैं कि टोटल्स हमारे पास चार डायरेक्शंस दिखाई दे रही होंगी। तो हमारे पास टोटल्स कितनी डायरेक्शंस हैं, चार, जिसमें से अगर अब हम बात करें तो सबसे पहली Naved Ahmed, very good afternoon, बहुत बहुत very good afternoon, good afternoon Swapnil Gupta, बहुत बढ़िया, जितने लोग भी हैं जल्दी जल्दी जुड़ जाएं। तो बहुत बढ़िया, वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। तो चलिए बहुत बढ़िया। तो अभी अगर अब हम बात करें तो डायरेक्शंस हमारे पास मेन कितनी होती हैं, चार, चार मेन डायरेक्शंस होती हैं, जबकि अगर अब हम बात करें तो चार हमारे पास सब डायरेक्शंस होती हैं। अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि डायरेक्शंस कितनी होती हैं, चार, और चार अगर अब हम बात करें तो हमारे पास मेन डायरेक्शन जो होती हैं वो कितनी होती हैं, चार, और सब डायरेक्शंस की बात करें तो वो भी कितनी होती हैं, चार। तो अगर अब हम बात करें तो यहाँ पर अगर आप टोटल डायरेक्शंस की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, डायरेक्शंस उप दिशाएं including north east, north west, south east and south west. तो टोटल डायरेक्शंस आपको कितनी दिखाई दे रही हैं, आठ। अब आपको यहाँ पर टोटल डायरेक्शंस कितनी दिखाई दे रही होंगी, आठ, यानी कि चार मेन डायरेक्शंस होती हैं और चार आपके पास सब डायरेक्शंस होती हैं। तो चार मेन होती हैं और चार सब होती हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट सीखना है वो क्या कॉन्सेप्ट है उसको हम समझते हैं। तो यहाँ पर अगर अब हम बात करें तो ये कॉन्सेप्ट बहुत बड़ा इशू नहीं था, क्योंकि डायरेक्शंस लगभग सबको पता रहती हैं कि कितनी डायरेक्शंस होती हैं। तो डायरेक्शंस टोटल कितनी होती हैं, आठ, जैसा कि आप लोग अपने सामने फिगर्स में या स्क्रीन पर देख रहे हैं। बहुत बढ़िया। लेकिन यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो सबसे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है वो मैंने आपको बताया था बांदा। क्या बताया था मैंने? बांदा। तो जिस तरफ बा होता है उस तरफ क्या होता है, बायां, यानी कि लेफ्ट हैंड। तो आप देख रहे हैं कि डायरेक्शन जो लेफ्ट हैंड की तरफ है वो कौन सी डायरेक्शन होती है, वेस्ट डायरेक्शन। जबकि दाफा होता है दायां, यानी कि अगर अब हम बात करें तो राइट हैंड पर कौन सी डायरेक्शन होती है, हमारे पास होती है ईस्ट डायरेक्शन। तो आपने देखा कि लेफ्ट हैंड पर हमारे पास वेस्ट डायरेक्शन है, जबकि राइट हैंड पर हमारे पास कौन सी डायरेक्शन है, ईस्ट डायरेक्शन है। तो इस तरीके से टोटल हमारे पास जो डायरेक्शंस की संख्या है वो कितनी है, आठ। तो यहाँ पर डायरेक्शंस की समस्या नहीं है। समस्या कब स्टार्ट होती है कि मान लीजिए एक बंदा था, वो नॉर्थ की ओर जा रहा था। कहाँ की ओर जा रहा था? नॉर्थ की ओर। और फिर बोला गया उससे कि वो अपने लेफ्ट मुड़ा, फिर बोला गया उससे राइट मुड़ा, फिर बोला गया उससे लेफ्ट मुड़ा, और फिर बोला गया राइट मुड़ा। तो एक बार लेफ्ट और एक बार राइट में है तो हमको प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन जब ज्यादा बार लेफ्ट राइट मुड़ने लगता है तब हम लोग क्या करते हैं भाई, धीरे धीरे कॉपी को मोड़ते हैं, धीरे धीरे खुद भी मुड़ते हैं, और आप देखते हैं कि एक समय के बाद ना तो कॉपी मुड़ रही है और ना ही हम खुद मुड़ पा रहे हैं। तो ऐसे केस में आपको याद रखना है कि राइट मने क्या होता है सर, राइट मने होता है सही, राइट मने क्या होता है सही, और लेफ्ट मने क्या होता है बायां। तो राइट मने दायां भी होता है और राइट मने सही भी होता है। और जब सही की बात की जाए तो जब हमें राइट जाना हो यानी कि घड़ी की सही दिशा में, तो हम लोग कैसा जाएंगे सर, क्लॉकवाइज। अगर हमसे राइट बोलेगा तो हम लोग कैसा मुड़ेंगे, क्लॉकवाइज। जबकि अगर हमसे लेफ्ट बोलेगा तो हम लोग हमेशा याद रखेंगे कैसा मुड़ेंगे, एंटी क्लॉकवाइज। तो राइट में हमारे पास कैसा होगा, क्लॉकवाइज, जबकि लेफ्ट में हमारे पास कैसा होगा, एंटी क्लॉकवाइज। लाइक that अगर मैं यहां पर एक घड़ी का निर्माण कर लूं तो आप देख रहे हैं ये बारह का पोर्शन है, ये तीन का है, ये छह का है और ये नौ का है। तो अगर आप देख रहे हैं कि राइट हैंड की ओर सुई है तो किस पे है सर, तीन पर, लेफ्ट हैंड पर है तो किस पर है, नौ पर, और अगर ऊपर यानी कि नॉर्थ है तो बारह पर और साउथ है तो किस पर होगा सर, छह पर। तो आपको यहां पर समझना है कि अगर अब हम बात करें तो डायरेक्शंस हमारे पास टोटल कितनी है सर, आठ हैं। तो आठ डायरेक्शंस में अगर आपसे राइट टर्न की बात कर रहा है तो हमें कैसा मूव होना है, क्लॉकवाइज। और क्लॉकवाइज घड़ी कैसे चलती है, बारह से तीन, तीन से छह, छह से नौ और नौ से बारह। यानी कि अगर आपके पास बारह से कैसे चलेंगे सर, तीन, तीन से कैसे चलेंगे सर, छह, छह से कैसे चलेंगे? नौ, और नौ से कैसे चलेंगे सर? बारह। जबकि अगर हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज बोलता तो हमारे पास यानी कि लेफ्ट बोलेगा तो कैसे चलेंगे? बारह से नौ, नौ से छह, छह से तीन और तीन से बारह, तीन से बारह। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपसे क्लॉकवाइज यानी कि राइट टर्न की बात करेगा तो हमें सुई कैसे चलानी है? बारह से तीन, तीन से छह, छह से नौ, नौ से बारह। जबकि अगर हमको एंटी क्लॉकवाइज बोल रहा है तो हमें हमेशा कैसा चलना है? लेफ्ट चलेंगे और हमारी सुई कैसे चलेगी? बारह से नौ, नौ से छह, छह से तीन, तीन से बारह। तो उम्मीद है कि बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। जब आजकल समझ में आया तो आपने देखा कि हमारे पास सुई किसमें है? बारह में, तीन में, छह में, नौ में। तो अगर आपको ये चीज समझ में आ गई है तो चलिए आगे हम लोग एक कॉन्सेप्ट देखते हैं कि मान लीजिए कोई बंदा नॉर्थ में है, सुई किस पे है सर? बारह पे। और अगर आपसे राइट टर्न बोल देता, सुई किस पे थी सर? बारह पे थी, और आपसे अगर किसी ने राइट टर्न बोल दिया तो सुई बारह से सीधे किस में आ जाएगी सर? तीन पे। अब अगर आप तो सुई हमारे पास तीन पर थी और किसी बंदे ने बोल दिया राइट टर्न, कौन सा टर्न? तो राइट टर्न, तो सुई किस पे आ गई सर? छह पे। आपने देखा बारह से तीन, तीन से छह। लेकिन जब हमारे पास छह पर था तो किसी ने बोल दिया लेफ्ट टर्न, तो लेफ्ट टर्न होगी तो सुई वापस किस पे आएगी सर? तीन पर। तो आपने देखा कि जब छह पर सुई होती है तो हमारे पास लेफ्ट टर्न बोलने पर किस पे आ जाती है सर? तीन पर। फिर बोल दिया गया लेफ्ट टर्न तो सुई किस पे आ गई सर? बारह पर। और फिर बोल दिया राइट टर्न तो सुई किस पे आ गई सर? तीन पर। तो अगर अभी अगर हम बंदे की बात करें तो कहाँ की ओर है सर? ईस्ट की ओर बंदा जा रहा होगा। कहाँ की ओर जा रहा होगा? ईस्ट की ओर। अभी अगर हमने यही चीज बोल दिया होता कि कोई बंदा है वो ईस्ट की ओर जा रहा, तो आपने देखा कि सुई किसमें है? बारह में, तीन में, छह में, नौ में, तो तीन पे। और अगर किसी ने बोल दिया राइट टर्न, किसी ने बोल दिया राइट टर्न तो सुई किस पे चली जाएगी? छह पे। छह पर था, फिर उससे किसी ने बोल दिया लेफ्ट टर्न तो सुई किस पे चली जाएगी सर? तीन पे। फिर उसके बाद से अगर किसी ने बोल दिया लेफ्ट टर्न तो सुई किस पे चली जाएगी? बारह पे। और फिर बोल दिया गया राइट टर्न तो राइट टर्न तो फिर सुई तीन पर आ गई, और फिर राइट टर्न तो सुई किस पे आ गई सर? छह पर। तो आप देख रहे हैं कि राइट लेफ्ट, फिर उसके बाद लेफ्ट, फिर राइट और फिर राइट। फाइनली अगर बंदा देखेंगे तो कहाँ की ओर जा रहा है? साउथ की ओर जा रहा है। तो आपको ध्यान समझना है कि कभी भी किसी भी क्वेश्चंस में अगर आपसे राइट टर्न बोल रहा तो आपको हमेशा कैसा टर्न होना है? क्लॉकवाइज, यानी कि बारह से तीन, तीन से छह, छह से नौ, नौ से बारह। और अगर किसी क्वेश्चंस में बोल रहा है कि लेफ्ट टर्न यानी कि आप एंटी क्लॉकवाइज टर्न होंगे और सुई कैसे चलेगी? बारह से नौ, नौ से छह, छह से तीन, तीन से बारह। तो इस बात का आपको खास ख्याल रखना है। तो आपको ध्यान रखना है कि कभी भी हमारे पास किसी भी क्वेश्चंस में हो तो अगर आपसे राइट टर्न की बात कर रहा तो हमेशा हम लोग कैसा टर्न होंगे? क्लॉकवाइज। और अगर लेफ्ट टर्न की बात कर रहा है तो हम हमेशा कैसा होंगे? एंटी क्लॉकवाइज। हमको यह बात अपने दिमाग में हमेशा के लिए फिट कर लेनी है। बात सबको समझ में आ रही? बोलो हाँ या ना। अब अगर समझ में आ गई है तो चलिए आगे कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला कॉन्सेप्ट क्या होगा।
आप देखिए यहाँ पर अगर अब हम बात करें तो अगला आप देख रहे हैं कि नेशन ऑफ एंगल्स यानी कि डिग्री के रिलेटेड प्रॉब्लम्स की बात की गई है। तो डिग्री में अगर अभी अभी हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं कि एक बार अगर हम बात करें तो हमारे पास 360 डिग्री, तो अगर हम एक खाना लेफ्ट जाते हैं और एक खाना राइट जाते हैं तो हमारे पास कितना डिग्री होगा, 90 डिग्री। तो अगर मान लीजिए कि कोई सपोज that ऐसे बंदा खड़ा हुआ है और अगर उससे बोल दिया गया राइट टर्न, तो राइट टर्न होगा तो भी कितने डिग्री होगा सर, 90 डिग्री। और अगर उससे बोल दिया गया राइट टर्न 90 डिग्री तो भी वो कितना डिग्री टर्न होगा, 90 डिग्री। तो आपने देखा कि जब भी कोई बंदा राइट टर्न होता है या राइट टर्न 90 डिग्री होता है तो दोनों ही बातों का मतलब क्या होगा सर, सेम होगा। और अगर यही सेम चीज अगर लेफ्ट टर्न बोल रहा है और लेफ्ट टर्न 90 डिग्री बोल रहा है तो दोनों ही बातों का मतलब क्या होगा सर, सेम होगा। वही चीज आपको समझना है। लेकिन अगर कोई बंदा टू टाइम लेफ्ट या टू टाइम राइट बोलता है तो वो यू टर्न ले लेगा, यानी कि जस्ट अपोजिट होगा, यानी कि 180 डिग्री मूव करेगा। ठीक है, तो अभी इतना कॉन्सेप्ट समझते हैं और इसी कॉन्सेप्ट के बिहाफ पर जो हमारे पास क्वेश्चन है उनको हम लोग डिस्कशन करना शुरू करते हैं। चलिए देखिए, अब अगर अब हम बात करें तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं कि क्वेश्चन हमारे पास आ चुका है पहला वाला, तो आप देखिए कि फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो जल्दी से बताएंगे, आपने एक कॉन्सेप्ट सीखा और इसी कॉन्सेप्ट के बिहाफ पर हम लोग पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। और यहीं पर हमें शॉर्ट ट्रिक्स भी सीखनी है कि कैसे हम इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी कर सकते हैं। तो जितने लोग भी लाइव हैं ज्यादा से ज्यादा लोग लाइव कर दें और आगे अगर अभी हम लोग डिस्कस करेंगे तो चलिए देखिए क्या लिखा है, फेस रिलेटेड प्रॉब्लम, यानी कि सबसे पहला जो टाइप था वो क्या था सर, फेस रिलेटेड टॉप टाइप था। तो आपको ये फेस रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती है इसके लिए हमें क्या करना होता है, तो देखिए क्या लिखा है, Ritika moved in north directions. Ritika कहाँ की ओर मूव हुई है, नॉर्थ डायरेक्शंस की ओर मूव हुई है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो रितिका हमारे पास नॉर्थ डायरेक्शंस की ओर मूव हुई है। फिर Ritika moved in north directions from home after walking few distance she turn two time left. कितने टाइम लेफ्ट टर्न हुई है, टू टाइम। तो आपने देखा कि सुई हमारे पास 12 से थी, 12 से फिर लेफ्ट हुई तो किस पे आई, 9 पे, और 9 से फिर लेफ्ट हुई तो हमारे पास किस पे आई सर, 6 पर। उसके बाद से हमारे पास क्या लिखा, again after walking several distance she turn one time right से, और फिर वो कैसी टर्न हुई है, राइट टर्न हुई है। तो अगर राइट टर्न हुई है तो 6 से हमारे पास किस पे आ गई, नौ पे आ गई। फिर right turn and at the end she turn left and right, और अंत में वो कैसी टर्न हुई है, पहले लेफ्ट टर्न हुई है और फिर राइट टर्न हुई है। तो अभी आप देख रहे हैं कि कहां की ओर जा रही है, वेस्ट की ओर। तो her school in which directions is Ritika face. तो अगर वो स्कूल पहुंच गई, रीच्ड मतलब स्कूल पहुंच गई, तो आपको रीतिका का फेस बताना है। तो मान लीजिए वो स्कूल पहुंची होगी तो उसका फेस नो डाउट किस डायरेक्शंस की ओर है, वेस्ट डायरेक्शंस की ओर है, यानी कि ऑप्शन सी। तो यहां तक तो बात सबको समझ में आई कि आंसर क्या होगा, कि ऑप्शन सी होगा, यानी कि वेस्ट वेस्ट डायरेक्शंस होगा। तो अगर हम वेस्ट डायरेक्शंस की ओर बात करें तो हमारे पास इसे हम और कैसे शॉर्ट फॉर्म पे सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर मैं बता दूं कि कभी भी अगर हमारे पास क्वेश्चंस में फेस रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ रही हैं, कैसी प्रॉब्लम आ रही है फेस रिलेटेड, तो आप बिना फिगर बनाए भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, बस आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझना होगा। कॉन्सेप्ट क्या है कि मान लीजिए एक बंदा है और एक बंदा पहले लेफ्ट मुड़ता है और फिर वही बंदा हमारे पास क्या मुड़ता है, राइट मुड़ता है। तो आप देख रहे हैं कि जब कोई बंदा लेफ्ट मुड़ता है और राइट मुड़ता है तो सेम पोजीशन पर आ जाता है। बहुत बढ़िया, पहले का सी बहुत बढ़िया। तो वो कैसी पोजीशन पर आ जाता है सर, सेम पोजीशन पर आ जाता है। और जब कोई बंदा सेम पोजीशन पर होगा यानी कि वो जीरो डिग्री चला, तो आपने देखा यहां पर एक कॉन्सेप्ट हमारे पास बन गया कि किसी भी क्वेश्चंस में लेफ्ट एंड राइट होगा तो वो कट कर क्या हो जाएगा, जीरो, यानी कि सेम डायरेक्शन हो जाएगी। जबकि यहीं पर अगर आपसे कोई टू टाइम लेफ्ट अथवा टू टाइम राइट बोलेगा तो कौन सी डायरेक्शंस में आ जाएगा, वो अपोजिट डायरेक्शंस में आ जाएगा। और यहीं पर अगर आपसे फोर टाइम लेफ्ट अथवा फोर टाइम राइट बोलेगा तो भी हमारे पास जीरो या तो सेम डायरेक्शंस में रहेगा। तो आपको ये पॉइंट्स याद रखने हैं कि कभी भी किसी भी क्वेश्चंस में अगर लेफ्ट राइट है तो वो आपस में कट कर क्या हो जाते हैं, जीरो हो जाते हैं। अगर टू टाइम लेफ्ट है और अथवा टू टाइम राइट है तो वो अपोजिट डायरेक्शंस में होगा, लेकिन अगर two time left and two time right है तो वो भी कटकर जीरो ही हो जाएगा, ठीक है ना। अब अगर हम बात करें फोर टाइम लेफ्ट है अथवा फोर टाइम राइट है, तो देखिए यहां पर मैंने और लिखा है जबकि यहां पर मैंने एंड लिखा है। इस बात का आपको खास ख्याल रखना है। तो जब भी लेफ्ट और राइट आपस में मिलते हैं, मान लीजिए अगर हम ऐसे खड़े थे और हमसे किसी ने बोल दिया लेफ्ट टर्न और लेफ्ट के बाद फिर हमसे बोल दिया राइट टर्न, तो हम लोग सेम डायरेक्शंस में आ गए। हम कैसी डायरेक्शंस में आ गए, सेम। तो यहां पर वैसे ही वही कॉन्सेप्ट हमें क्वेश्चंस में भी सॉल्व करना होगा। तो देखिए कैसे अगर अब हम बात करें तो कैसे हमारे पास क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है शॉर्ट फॉर्म में। तो देखिए क्या लिखा है, walking few distance she turn two time left. कितनी बार लेफ्ट टर्न हुई है, दो बार लेफ्ट हुई है। Again after walking several distance she turn one time right and at the end left और राइट। तो आपने देखा क्वेश्चंस में वो नॉर्थ की ओर जा रही थी कहां की ओर जा रही थी? नॉर्थ की ओर। और आपने देखा कि क्वेश्चंस में अगर अब हम बात करें तो क्या था, पहले लेफ्ट था, फिर लेफ्ट था, फिर राइट, फिर लेफ्ट और फिर राइट। तो आपने देखा कि लेफ्ट राइट कट कर जीरो हो गया, लेफ्ट राइट कट कर जीरो हो गया, बचा क्या? केवल लेफ्ट। और आपने देखा कि नॉर्थ से अगर वो लेफ्ट टर्न होगी तो उसका फेस कहां की ओर हो जाएगा? वेस्ट डायरेक्शंस की ओर हो जाएगा। तो आप देख रहे थे कि पहले भी हमारे पास वेस्ट आया और अभी भी हमारे पास क्या आया? वेस्ट आया। तो इस तरीके से अगर आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको फिगर बनाने की आवश्यकता नहीं होगी, खास तौर से ऐसे क्वेश्चन जो फेस रिलेटेड प्रॉब्लम्स वाले होंगे। तो बिल्कुल सही है। तो पहला क्वेश्चन उम्मीद है कि सबको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। तो क्लियर हो गया तो जल्दी से आप अपना थंबनेल बता दें कि हाँ सर कंप्लीट हो गया है। तो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो अगर आप सभी लोगों को क्लियर हो गया है तो चलिए अब अगर अब हम बात करें तो टाइप वन के बाद आगे हम लोग बात करते हैं टाइप हैं, इसी का सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। और सेकंड क्वेश्चन क्या होगा तो जल्दी से बताएंगे कि सेकंड क्वेश्चन क्या होने वाला है। तो सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया, तो जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए मुझे। चलिए देखते हैं। तो यहां पर क्या लिखा है, रोहन घर से पूरब दिशा में चला और दो बार बाएं मुड़ा, फिर एक बार बाएं मुड़ा और अंत में बाएं और दाएं मुड़ा और पोस्ट ऑफिस पहुंच गया। रोहन की पीठ किस दिशा में थी? Rohan moved in east direction from home after walking few distance. तो वो देखिए सबसे पहली बात, तो जैसा कि अगर अब हम बात करें तो फेस रिलेटेड है, तो अगर अब हम बात करें तो रोहन कहां की ओर गया सर? ईस्ट की ओर गया। Home after walking few distance he turn two time left. कितनी बार लेफ्ट टर्न हुआ है? दो बार। तो अगर कोई बंदा दो बार लेफ्ट टर्न हुआ तो दो बार लेफ्ट लिख लिया। फिर लिखा again after walking several distance he turn one time right. फिर वो कैसा टर्न हुआ है? वन टाइम राइट टर्न हुआ है। और राइट टर्न होने के बाद and in the left and right, और एंड में कैसा टर्न हुआ है? लेफ्ट और राइट। तो आपने देखा कि क्वेश्चंस में हमारे पास कि अगर मैं बात करूं तो एक बार लेफ्ट था, एक बार राइट कट गया, लेफ्ट राइट कट गया, बचा केवल क्या? लेफ्ट। और बंदा ईस्ट की ओर जा रहा है तो लेफ्ट मूव करेगा। तो अब अगर आप ध्यान से देखें तो बंदा कहां की ओर जा रहा है? नॉर्थ की ओर। लेकिन अगर आप ध्यान से समझें तो रोहन का फेस ना पूछकर रोहन की बैक पूछी गई है। तो नो डाउट अगर बंदा नॉर्थ की ओर जा रहा है तो उसकी बैक कहां की ओर होगी? साउथ की ओर होगी। तो नो डाउट ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहां पर आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। तो आपको ध्यान देना है। अगर आप चाहें तो फिगर भी बना सकते थे कि मान लीजिए कोई बंदा ईस्ट की ओर है फिर दो बार लेफ्ट, फिर वन टाइम राइट, फिर लेफ्ट और फिर राइट। तो अभी भी आप देखिए कि बंदा नॉर्थ की ओर जा रहा तो उसकी पीठ कहाँ की ओर है सर, साउथ की ओर है। और अगर आप चाहें तो इस फॉर्मेट से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे तो भी आपका आंसर साउथ ही आ रहा था। तो आप चाहे ऐसे कान पकड़े चाहे ऐसे कान पकड़े, बस होगा ये कि अगर आप इस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो निश्चित रूप से आपका जो समय है वो बचेगा। और एग्जाम में, एसएससी के एग्जाम्स में अगर कोई सारी सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है तो वो है Reasoning में अपना समय बचाना। अगर आप Reasoning में अपना समय बचा रहे हैं तो निश्चित रूप से आप सफलता की ओर अग्रसर हो रहे हैं। तो इस बात का आपको खास ख्याल रखना, क्योंकि सबसे ज्यादा जो समय हम लोग खो देते हैं, क्योंकि Reasoning एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पर हमें ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आते होते हैं और हम ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करने के चक्कर में अपना ज्यादा से ज्यादा समय बर्बाद करते हैं। तो हमें नए नए अप्रोचेस सीखने हैं और जो नए अप्रोचेज, नए कॉन्सेप्ट अगर सीखने हैं तो मेरे साथ बिल्कुल जुड़ना मत भूलिए आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम फोरम में 1:45 पीएम पर एवरी डे अभिषेक सर के साथ Reasoning की क्लास के लिए। तो दूसरा क्वेश्चन सबका कंफर्म हो गया। तो चलिए अगर अब हम बात करें तो तीसरा क्वेश्चन देखते हैं और तीसरे क्वेश्चन को देखते हैं और इसमें क्या है क्वेश्चन में, तो जल्दी से बताएंगे। थर्ड नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर खुल चुका है, तो जल्दी से बताइए। चलिए अब देखिए थर्ड क्वेश्चन कह रहा है when the Komal left her home, यानी कि कह रहा है कि जब कोमल ने अपना होम लेफ्ट किया, Komal left her home, her back was in a north directions. तो जब अगर कोमल ने अपना आ, घर छोड़ा था यानी कि लेफ्ट किया था तो उसकी जो बैक थी वो कहाँ थी, नॉर्थ डायरेक्शंस में। अगर फेस बैक नॉर्थ डायरेक्शंस में थी तो निश्चित रूप से वो जब घर से निकली रही होगी तो साउथ डायरेक्शंस की ओर निकली होगी। कहाँ की ओर निकली होगी, south direction. After running for a few hours she turn right and after running for next few hours she turn left. तो पहले बता रहा है कि पहले वो राइट टर्न हुई है और फिर वो कैसे टर्न हुई है sir, left turn, and then she turn left और फिर वो कैसी टर्न हुई है, लेफ्ट टर्न हुई है, and finally got a right turn. और फिर वो कौन सा टर्न पाई है कि राइट टर्न लिया है उसने, कौन सा टर्न लिया है, राइट। अब एंड रीच द ऑफिस, और कहां पहुंच गई है सर, ऑफिस पहुंच गई है। तो अभी अगर आप गौर से समझें तो यहां पर अगर हम क्वेश्चन को सॉल्व करें तो आपने देखा left right left right cut गया, यानी कि निश्चित रूप से उसके मूवमेंट पर कोई फर्क नहीं पड़ा और वो कहां पहुंच गई, ऑफिस पहुंच गई। तो find the directions of office face. तो देखिए किसका फेस पूछ रहा, ना तो अब उसका फेस पूछ रहा, ना तो उसकी बैक पूछ रहा, और निश्चित रूप से ऑफिस का फेस पूछ रहा। तो ये अंडरस्टूड होता है कि कभी भी कहीं पर भी हम पहुंचते हैं या कहीं पर भी किसी से भी जाते हैं, मिलते हैं, या फेस टू फेस की बात की जाती है हमेशा। किसकी बात होगी सर, फेस टू फेस की। अगर हमने कहा हम किसी का वेलकम कर रहे हैं या किसी से हाथ मिला रहे हैं या किसी से मिलने जा रहे हैं, तो हमेशा ये अंडरस्टूड होता है डायरेक्शंस में कि हम उससे हमेशा कैसे मिलते हैं सर, फेस टू फेस मिलते हैं। कैसे मिलते हैं सर, फेस टू फेस। तो अगर आपने देखा तो उसका फेस साउथ की ओर था, तो निश्चित रूप से ऑफिस का फेस नॉर्थ की ओर था। नो डाउट ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। लेकिन दूसरे वे में अगर अब हम कहें कि when the Komal left her home her back was in north direction, after running for few hours she turn right. तो पहले वो साउथ की ओर गई होगी और फिर राइट टर्न हुई, राइट के बाद फिर आप देखना है लेफ्ट टर्न हुई, फिर राइट टर्न हुई और फिर लेफ्ट टर्न हुई। तो अभी आप देखिए कि साउथ की ओर अभी भी है और पहले भी साउथ की ओर ही थी, लेकिन ऑफिस का फेस पूछ रहा था तो ऑफिस का फेस निश्चित रूप से कहाँ की ओर था, नॉर्थ की ओर था, यानी कि ऑफिस का फेस कहाँ की ओर था, नॉर्थ की ओर था, यानी कि ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहाँ तक बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। तो अगर क्लियर हो गया तो चलिए next question, question number four आपकी स्क्रीन पर ये रहा। जल्दी से मुझे चौथे नंबर का क्वेश्चन बता देंगे कि चौथे नंबर यानी कि फोर्थ नंबर का जो क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए। चलिए बहुत बढ़िया। आप देखिए लिखा है Kunal walked in east direction from home and took a twenty time left. आप देखिए ये क्वेश्चंस की अगर अब हम बात करें तो ये क्वेश्चन आप फिगर से तो कभी बना ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि अगर आप 20 टाइम लेफ्ट कर देंगे तो निश्चित रूप से पूरे कॉपी में सिर्फ गोल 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 घूम जाएगा, यानी कि गिचिर मिचिर हो जाएगा। और अगर आपने ऐसा कर दिया तो क्या कभी भी आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा? बिल्कुल भी सॉल्व नहीं होगा। तो देखिए देन फाइव टाइम राइट, अब देखिए five time right and four time left turn and finally five time right. अगर इतने टाइम लेफ्ट राइट, इतने टाइम अगर आपने लेफ्ट राइट टर्न किया तो कभी भी आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो ट्वेंटी टाइम लेफ्ट टर्न की बात की गई है, तो अगर अब हम बात करें तो आपको मैं बता दूं कि सबसे पहले लेफ्ट की बात की जाए तो कितने टाइम है, ट्वेंटी टाइम है। फिर उसके बाद से अगर अब हम बात करें कि लेफ्ट टर्न की बात की जाए तो ट्वेंटी टाइम्स है और राइट टर्न की बात की जाए तो कितने टाइम है, फाइव टाइम है। फिर उसके बाद से अगर अब हम बात करें and four time left turn, फिर लेफ्ट कितने टाइम है सर, फोर टाइम है, और फिर and finally the right five time right है। तो राइट कितने टाइम है, फाइव टाइम। तो आपको वही मैंने बताया कि अगर हम लोग कभी भी किसी भी क्वेश्चंस में फोर टाइम लेफ्ट घूमते हैं या फोर टाइम राइट घूमते हैं तो वो क्या हो जाता है सर, सेम हो जाता है। अगर चार बार लेफ्ट घूमेंगे तो जीरो, आठ बार लेफ्ट घूमेंगे तो भी जीरो, बारह बार यानी कि अगर हम बात करें तो फोर टाइम लेफ्ट में भी जीरो, एट टाइम लेफ्ट में भी जीरो और ट्वेल्व टाइम लेफ्ट में भी जीरो, सिक्सटीन टाइम लेफ्ट में भी जीरो और ट्वेंटी टाइम लेफ्ट में भी हम जीरो रहेंगे, यानी कि ये आपस में ही कटकर ये क्या हो जाएगा सर, जीरो। सेम चीज ये लेफ्ट आपस में कटकर जीरो होगा, ये राइट भी अगर बात करें तो केवल वन बचेगा और ये भी राइट केवल कितना बचेगा सर, वन बचेगा। तो दोनों में आपने देखा कि राइट हमारे पास कितना बच रहा है, वन और वन। तो टोटल जो राइट की बात की जाए तो हमारे पास कितना राइट बच रहा, दो राइट बच रहा। कितना राइट बच रहा सर, दो राइट बच रहा। अब हम ईस्ट डायरेक्शंस की ओर जा रहे थे और ईस्ट डायरेक्शंस में अगर हम राइट मुड़ेंगे तो अभी हम लोग अपोजिट होंगे, यानी कि वेस्ट डायरेक्शंस की ओर जा रहे होंगे। In which directions Kunal facing, तो कुणाल का फेस पूछ रहा, तो निश्चित रूप से अगर दो बार लेफ्ट टर्न है और दो बार राइट टर्न है तो अपोजिट होंगे। और जब भी हम अपोजिट होंगे तो हमने बताया कि घर से हम किधर की ओर निकले थे, ईस्ट की ओर, और अब केवल दो बार राइट टर्न हुए हैं तो निश्चित रूप से हम अपोजिट होंगे, यानी कि हमारा फेस कहां की ओर होगा सर, वेस्ट की ओर होगा। कहां की ओर होगा सर, वेस्ट की ओर होगा, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहां पर चौथे क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच आपकी स्क्रीन पर ये रहा, तो जल्दी से बताएंगे कि क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर क्या होगा। अब देखिए, Mayank walked from home in north direction and took a two left turn and then one right turn and finally took a left and right turn and reached the church. In which directions Mayank face back was and church face. तो तीनों चीजें आपसे पूछ रहा है, तो जल्दी से बताएंगे कि उसका फेस कहाँ का था, उसके बैक कहाँ थी और चर्च का फेस कहाँ की ओर था। तो जल्दी से बता दें जितने लोग भी हैं।
तो चलिए बहुत बढ़िया, जल्दी से बताएंगे। चलिए बहुत बढ़िया। तो अभी अगर हम देखें तो यहां पर हमारे पास Mayank walked home in north direction. Mayank कहां की ओर जा रहा था? नॉर्थ की ओर। और अगर हमसे कह रहा है directions and took two left turn, left turn कितने हैं सर? दो। फिर and once right turn and finally took a left and right. तो लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट कट गया, बचा क्या? लेफ्ट। तो अगर कोई बंदा नॉर्थ की ओर जा रहा और लेफ्ट टर्न हो जाएगा तो अभी वो निश्चित रूप से कहां की ओर जा रहा है? वेस्ट की ओर। यानी कि अगर मैं फेस की बात करूं तो हमारे पास क्या होगा? वेस्ट। बैक की बात की जाए तो क्या होगा? ईस्ट। और अगर चर्च की बात की जाए तो जहां हमारा बैक होगा वहीं होगा, यानी कि आंसर क्या होगा? ईस्ट। तो अगर आप देखें तो फेस उसका वेस्ट की ओर है, पीठ उसकी ईस्ट की ओर है, और चर्च का भी फेस कहाँ की ओर है? ईस्ट की ओर। तो हमारे पास क्या होगा आंसर? वेस्ट ईस्ट ईस्ट। तो west east east option C हो जाएगा। लेकिन अगर आप फिगर बनाना चाहते हैं तो हम देख सकते हैं कि पहले वो नॉर्थ की ओर गया, फिर टू टाइम लेफ्ट गया, फिर राइट गया, और फिर लेफ्ट गया, और फिर राइट गया। तो आपने देखा कि पहले लेफ्ट था, फिर लेफ्ट था, फिर राइट, फिर लेफ्ट और फिर फाइनली लेफ्ट। तो अभी आप देखिए उसका फेस कहाँ की ओर है? वेस्ट की ओर है। और पीठ कहाँ की ओर है सर? आप देख सकते हैं कि ईस्ट की ओर है। और चर्च का भी फेस कहाँ की ओर है? ईस्ट की ओर है। तो नो डाउट ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहां पर जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा और जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहां तक बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो गया होगा। तो अगर आपको फेस रिलेटेड प्रॉब्लम्स अच्छे से क्लियर हो गए हैं तो आइए आगे हम लोग जज करते हैं कि कैसे हम लोग क्वेश्चन को और बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए कुछ और देखते हैं। यानी कि अगर हम सेकंड की बात करें तो आपने देखा कि सेकंड को टाइप कैसा हो सकता है। तो कुछ मूवमेंट्स वाले क्वेश्चंस हैं, तो बहुत बढ़िया। Type two direction and distance related problems के हैं, तो जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अभी देखिए type two directions and distance related problem. तो क्या कह रहा है आपसे, अगर हम इसे समझेंगे तो बहुत आसानी से हम लोग समझ सकते हैं। तो अगर अभी हम बात करें तो यहाँ पर हमारे पास क्या लिखा हुआ है, Shubham travels 15 metres towards the south. Shubham कहाँ की ओर चला, 15 मीटर साउथ की ओर चला है। तो शुभम चला साउथ की ओर 15 मीटर, ये हो गया शुभम चला 15 मीटर्स साउथ की ओर। फिर उसके बाद से अगर अब हम बात करें तो अभी हमारे पास क्या कह रहा है, then he turn to his left and walk 7 metre. फिर वो अपने लेफ्ट टर्न हुआ है, तो शुभम पहले चला साउथ की ओर और 15 मीटर, फिर वो अपने लेफ्ट टर्न हुआ और कितना चला, 7 मीटर। फिर ही अगेन टर्न टूवर्ड्स वेस्ट। तो अभी अगर आप ध्यान से देखें तो बंदा कहाँ की ओर जा रहा था, ईस्ट की ओर, और अभी उससे बोला जा रहा है ईस्ट की ओर जा रहा था, तो उससे बोला गया कि वेस्ट की ओर चले जाओ। तो पहले तो वो 7 मीटर वापस जाएगा, क्योंकि 15 मीटर इन विच डायरेक्शंस, तो पहले 7 मीटर वापस जाएगा, फिर कैसा आएगा, 8 मीटर आएगा। अब क्या पूछ रहा है, in which directions and how far Shubham from his starting point. अब देखिए स्टार्टिंग पॉइंट से पूछ रहा, तो जब भी हमसे कभी भी कहीं पर भी किसी भी डायरेक्शंस में पूछे या किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे तो याद रखते हैं कि जब भी हमको प्रॉब्लम होती है तो हम एक्चुअल में किसको दिखाते हैं सर, डॉक्टर को दिखाते हैं। और जब भी हम डॉक्टर को दिखाते हैं तो अगर हमको प्रॉब्लम सर में है तो निश्चित रूप से डॉक्टर को सर दिखाएंगे, और अगर प्रॉब्लम पैर में है तो सर क्या दिखाएंगे, पैर दिखाएंगे। तो अगर हमको प्रॉब्लम यहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट में थी तो मैंने स्टार्टिंग पॉइंट पर क्रॉस खींच लिया।
आपने देखा प्रॉब्लम स्टार्टिंग पॉइंट में थी तो मैंने स्टार्टिंग पॉइंट में क्रॉस खींच लिया। और आप देख रहे हैं कि ये वाली जो डायरेक्शन थी ये कौन सी थी, साउथ, ये ईस्ट, ये वेस्ट और ये नॉर्थ। तो अगर हम बात करें तो हमको इसी डायरेक्शंस में जाना था। अगर हम इस डायरेक्शंस में जाते हैं तो नो डाउट हमारे पास जो आंसर होगा वो होगा साउथ वेस्ट। क्या होगा सर, साउथ वेस्ट। तो साउथ वेस्ट तो कंफर्म हो गया। अब देखिए साउथ वेस्ट तो कंफर्म हो गया, लेकिन तो साउथ वेस्ट तो दो ऑप्शंस कट गए, लेकिन दो ऑप्शंस अभी भी हमारे पास हैं। तो अगर हमको ये जो ब्लू कलर वाली लाइन है इसकी अगर हमको डिस्टेंस निकालनी है, क्या निकालनी है सर, डिस्टेंस, तो हम यूज करते हैं पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, हाइपोटेनस का स्क्वायर हाइट का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, यानी कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, यानी कि हाइपोटेनस का स्क्वायर हाइट का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो अगर हाइट की बात करते हैं हम लोग तो हाइट हमारे पास कितने मीटर है सर, पंद्रह मीटर है। तो अगर हमने यहां पर पंद्रह का स्क्वायर हो गया, और अगर मैं बेस की बात करता हूं तो बेस कितना है बच्चा, आठ मीटर है। तो पंद्रह का स्क्वायर हो गया दो सौ पच्चीस और आठ का हो गया सिक्सटी फोर, तो टू एट नाइन हो गया। अब अंडर रूट लगेगा तो कितना होगा सर, सत्रह। यानी कि आपने देखा कि स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट की डिस्टेंस हमारे पास कितने मीटर है, सत्रह मीटर, और पहले ही डायरेक्शंस निकाल ली थी हमने साउथ वेस्ट, तो आंसर होगा सत्रह मीटर साउथ वेस्ट। तो सत्रह मीटर साउथ वेस्ट, तो नो डाउट ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो नो डाउट ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। उम्मीद है कि यहां तक बहुत अच्छे से सबको क्लियर हो गया होगा। अगर ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से आ गया तो चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना होगा कि क्या होगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर है। तो जितने हो जाएंगे हो जाएंगे, नहीं तो शेष कल क्लास में चलेंगे, परसों चलेंगे, जब तक कंप्लीट नहीं हो जाएगा तब तक रेगुलर क्लास आपकी चलती रहेगी।
चलिए अब देखिए यहाँ पर लिखा Shikha travels 12 metres towards west. Shikha कहाँ की ओर गई है सर? 12 है, 12 मीटर्स टूवर्ड्स वेस्ट की ओर गई है। तो शिखा तो पहले गई वेस्ट की ओर 12 मीटर्स, शिखा पहले गई वेस्ट की ओर 12 मीटर्स। फिर वो क्या कह रहा है, लेफ्ट टर्न हुई है और कितना चली है सर, 7 मीटर्स। फिर देखिए लेफ्ट टर्न कर दिया और हमने कितनी चली, 7 मीटर्स। फिर कह रही है कि she again turn towards north and walk 12 metres. तो पहले तो वापस आएगी 7 मीटर और फिर ऊपर चली जाएगी 5 मीटर, तो कितने मीटर हो गई, 12 मीटर हो गई। अब पूछ रहा है in which directions and how far is the starting point from the ending point, यानी कि एंडिंग पॉइंट से। तो अब हमको प्रॉब्लम कहाँ है सर, एंड पॉइंट्स में। तो अब हम डॉक्टर को कौन सा पॉइंट्स दिखाएंगे, एंड पॉइंट्स। अब अगर हमने डॉक्टर को एंड पॉइंट दिखाया तो आपने देखा ये साउथ है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। तो अगर आप गौर से समझें तो आपको ये वाली डायरेक्शंस निकालनी थी। तो अगर आप ये वाली डायरेक्शंस निकालते हैं तो ये डायरेक्शंस कौन सी होती है, साउथ ईस्ट होती है। कौन सी होती है, साउथ ईस्ट। तो आंसर तो आपका साउथ ईस्ट आना चाहिए। तो साउथ ईस्ट में ये साउथ वेस्ट और ये साउथ वेस्ट आप नॉर्थ वेस्ट आपके कट गए। अब साउथ नॉर्थ ईस्ट तो भी कट गया हमारे पास, अब क्या बचा, साउथ ईस्ट 13 मीटर। अब 13 मीटर कंफर्म है कि नहीं है, तो आपको फिर से बता दूं मैं कि पाइथागोरस थ्योरम लगानी होगी। और जब आप पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो क्या होगा, हाइपोटेनस का स्क्वायर, हाइट का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो आपने देखा कि हाइट कितनी है बेटा, 5 का स्क्वायर। फिर बेस देखेंगे तो कितना है बेटा, 12 का स्क्वायर। फिर अगर हमने देखा तो 25 प्लस 144 तो 2169, तो अंडर रूट लग गया तो कितना हो गया, 13। तो आपने देखा कि स्टार्टिंग पॉइंट से लास्ट पॉइंट या लास्ट पॉइंट से स्टार्टिंग पॉइंट कितने मीटर हो गया, 13 मीटर हो गया। तो आपने देखा कि साउथ ईस्ट 13 मीटर, तो नो डाउट ऑप्शन सी ही बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो यहां पर नो डाउट ऑप्शन सी ही बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है कि यहां तक आपको क्लियर हुआ होगा। अब आगे अगर अब हम बात करते हैं तो आगे देखते हैं, इसके आगे आठवां नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, तो जल्दी से बताएंगे इसका आंसर क्या होगा।
चलिए देखते हैं ये वाला भी। अब देखिए Poonam travel six metres towards east. Poonam कहाँ की ओर गई है? छह मीटर पहले ईस्ट की ओर गई है, तो हमने पहले छह मीटर ईस्ट की ओर बना लिया। फिर उसके बाद से then she turn her rights and walk five metres, फिर वो अपने राइट टर्न हुई है और पांच मीटर चली है। फिर walk left turn and she left turn और वॉक सिक्स मीटर्स, और फिर कैसे टर्न हुई है? राइट टर्न हुई है और वॉक फोर मीटर्स। तो अगर in which direction and how far is Poonam from her starting point, तो स्टार्टिंग पॉइंट से किस डायरेक्शंस में है? तो मैं आपको बता दूं कि स्टार्टिंग पॉइंट से पूछ रहा है तो हमको यही डायरेक्शंस निकालनी है। तिरछी लाइन हो गई तो ध्यान देंगे थोड़ा सा, फिर से एक बार बना लेते हैं। तो देखिए पहले वो चली छः मीटर, फिर चली वो पाँच मीटर, फिर चली छः मीटर और फिर चली चार मीटर। अब आपको ये वाली दूरी निकालनी है, ठीक है। तो आपने देखा ना ये वाला साउथ है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। तो ये वाली कौन सी डायरेक्शन होगी? साउथ ईस्ट हो जाएगी। अब साउथ ईस्ट निकालना बड़ी बात नहीं है, लेकिन डिस्टेंस निकालना सबसे कठिन काम था। तो आपको क्या करना है, ये वाली थोड़ी सी बढ़ा लेना और ये थोड़ी सी बढ़ा लेना। अगर आप ऐसा करते हैं तो होता ये क्या है, ये छः और ये छः मिलाकर कितना हो गया बारह, और ये चार और ये पांच मिलाकर कितना हो गया नौ। तो अभी अगर आपने देखा तो यहाँ पर हमारे पास हो गया बारह का स्क्वायर, वही पाइथागोरस थ्योरम, और नौ का स्क्वायर। तो बारह का स्क्वायर कितना हो गया एक सौ चौवालीस और नौ का हो गया इक्यासी। तो अगर हम बात करें तो टू ट्वेंटी फाइव, तो अंडर रूट लगेगा तो हमारे पास कितना आ जाएगा सर फिफ्टीन, यानी कि हमारे पास आंसर आ गया south east पंद्रह मीटर, साउथ ईस्ट पंद्रह मीटर। उम्मीद है कि यहाँ तक आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो आज की क्लास हम लोग यहीं समाप्त करेंगे, शेष अगली क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसके बाद वाला जो नौवां नंबर क्वेश्चन है ये आपको मैं एस डब्ल्यू दे रहा हूं, तो जितने लोग भी हैं इसको सॉल्व करेंगे और यहीं से हम लोग कल की अपनी क्लास शुरू करेंगे। तो ये आज आपका होप एच डब्ल्यू है। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। शेष अगली क्लास में फिर मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद और आ, इसी तरीके के नए नए कॉन्सेप्ट के साथ। तो बिल्कुल मेरे साथ जुड़ना मत भूलिए आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम फोरम में अभिषेक सर के साथ 1:45 पीएम पर एवरी डे। और आपको पता है जैसे कि मैंने अभी तक टोटल 10 मॉक टेस्ट भी करा रखे हैं, तो आप मेरे चैनल पर जाकर मॉक टेस्ट दे सकते हैं। पुराने जो मैंने कॉन्सेप्ट पढ़ाए अल्फाबेट, कोडिंग, डिकोडिंग और ब्लड रिलेशंस के, वहां पर कैसे क्वेश्चन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं वो सारा कुछ आप वहां पर जाकर सीख सकते हैं। तो आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू क्लास।